Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, आज गुरुवार का दिन है, तुम्हारे बाबा का दिन है। आज से तुम्हारे दिन पलटने वाले हैं। आज से जो तुमने मुझसे मांगा है, तुम्हारी मनोकामनाएँ शीघ्र ही पूरी होने वाली है। तुम्हारे भी घर के आँगन में किलकारियाँ गूंजेंगी। जो तुमने खुशियाँ मुझसे मांगी हैं, वो अब दूर नहीं है। खुशियों की तैयारी में लग जाओ। तुम्हारे घर बहुत सारी खुशियाँ आने वाली हैं, लेकिन फिर भी तुम्हारा मन कभी-कभी उदास हो जाता है। मन को इतना मजबूत बना लो कि किसी के भी कैसे भी प्रकार के व्यवहार से मन की शांति तुम्हारी भंग ना होने पाए। तुम बहुत भोले हो। हर करीबी इंसान को अपना राज बिल्कुल भी मत बताया करो, क्योंकि जो आज आपके साथ है वो कल आपके खिलाफ भी हो सकता है। इसलिए कोई भी हो, कभी भी किसी को अपने राज मत बताया करो। अपने जीवन में जो कुछ भी तुम करना चाहते हो वो करो, तुम्हें कोई नहीं रोक सकता। लेकिन लालच, अहंकार, वासना, ईर्ष्या से नहीं, बल्कि प्रेम, करुणा, नर्मता और भक्ति के साथ अवश्य ही तुम्हें सफलता जरूर मिलेगी। तुम सफल अवश्य हो जाओगे। तुम भी तो आखिर इंसान हो, मन भटक ही जाता है, लेकिन कभी भी डरना नहीं है, घबराना नहीं है। अगर यदि मन भटक भी रहा है तो उसे अपने लक्ष्य की ओर लगाओ, तुम सफल जरूर हो जाओगे, क्योंकि तुम्हारा मार्ग सत्य है और तुम मेरे बच्चे हो, तुम्हारी विजय जरूर होगी। जब समय खराब होता है ना, तब लोग सिर्फ गलतियां ही गिनते हैं, तब आपका सब अच्छा करा कराया धरा का धरा रह जाता है। जब समय खराब होता है सब आपकी गलतियां ही पकड़ते हैं और कुछ नहीं। बाहर वाले क्या कहते हैं, रिश्तेदार क्या कहते हैं, छोड़ दो। लोगों की सुनोगे कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे, कभी खुश भी नहीं रह पाओगे। आज वो आपको दबाएंगे, कल वो आपके बच्चों को भी दबाएंगे। और लोग तो बातें करेंगे ही करेंगे। आप अच्छा करोगे तब भी करेंगे, आप बुरा करोगे तो भी करेंगे। उनका काम है बातें करना। अगर आप चाहते हो आपकी कामयाबी ना रुके तो सिर्फ अपने हुनर देखो, अपना परिवार देखो, बाकी सब कुछ छोड़ दो, वरना कामयाब नहीं हो पाओगे। जो जीवन में चाहते हो उसे यदि सच में पाना चाहते हो तो जीवन में अंधे, बहरे, गूंगे हो जाओ। किसी को कुछ मत जवाब दो। तुम्हारा जवाब अपने आप ही तुम्हारा वक्त देगा। जब तुम कुछ बनकर दिखाओगे अपने आप ही दुनिया चुप हो जाएगी। किसी को कोई जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारे कर्म ही तुम्हारा जवाब देंगे। आगे बढ़ते रहो, मैं साथ हूँ तुम्हारे।
और जो व्यक्ति अकेला खुश है ना बच्चों, उसको किसी की ज़रूरत नहीं है। यानी कि वो ही अच्छा है, उसी में अच्छाई है। तो अच्छाई खुद में लानी है, दूसरों को नहीं ढूंढना कि किसके साथ रहें, किसके साथ घूमें। तुम्हें अकेला ही खुश रहना सीखना होगा। बस तुम किसी का बुरा मत करना और मैं कभी भी तुम्हारा बुरा होने नहीं दूँगा। ये मेरा वादा है तुमसे मेरे बच्चों। दिल के सच्चे लोग भले ही अकेले रह जाएँ, लेकिन उनका साथ वो ईश्वर परमात्मा ज़रूर देता है। हालात कैसे भी हो जीवन में, खुद को कभी भी बिखरने मत देना, टूटने मत देना। इस संसार में आपको अपनी खुशियाँ खुद ही ढूंढनी होगी, क्योंकि दुखी तो आपको हर कोई कर जाएगा। यकीन रखना दूसरा दरवाज़ा खोले बिना पहला दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता। खुशियों का कोई तय रास्ता नहीं होता। हर व्यक्ति को अपने लिए खुद ही रास्ता बनाना पड़ता है। ये बात जिसने जान ली, समझो खुशियों ने उनका पता लिख लिया। लोग क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे? पहले दिन हंसेंगे, दूसरे दिन तुम्हारा मजाक उड़ाएँगे और तीसरे दिन भूल भी जाएँगे। इसलिए लोगों की बिल्कुल भी परवाह मत किया करो। करो वो जो तुम चाहते हो, जिसमें तुम्हें खुशी मिलती हो। याद रखो, ज़िंदगी तुम्हारी है, लोगों की नहीं है। कुछ रिश्तों के मेरे बच्चों नाम नहीं होते हैं, जबकि कुछ रिश्ते सिर्फ़ नाम के ही होते हैं। कभी कभार जीवन में ऐसा भी होता है कि हम जिनके साथ रह रहे होते हैं, वो भी हमारे अपने नहीं हो पाते। आप कब सही थे, ये कोई नहीं याद रखता है, लेकिन तुम जब कब गलत होते हो, इस बात को हर कोई याद रखता है और कभी भी ज़िंदगी में भूलता नहीं है। ज़िंदगी में दो चीज़ें गिनना बंद कर दो, खुद का दुख और दूसरों का सुख। जीवन तुम्हारा आसान हो जाएगा। परिवर्तन ही प्रकृति का नियम होता है। यदि आज आप दुख भोग रहे हैं तो कल आप सुख भी भोगोगे। आपने जीवन में जो खोया है, उसका शोक करने के बजाय जो आपके पास है, उसका आनंद लेना सीखो। परमात्मा कभी भी आपको खाली हाथ नहीं लौटाता। परमात्मा सभी को एक मिट्टी से बनाता है। बस फ़र्क सिर्फ़ इतना है, कोई बाहर से खूबसूरत होता है तो कोई भीतर से होता है। मेरे बच्चों, मुझे मालूम है तुम मुझसे कितना प्यार करते हो, मेरी कितनी भक्ति करते हो, मुझ पर पूरी श्रद्धा रखते हो। और जब भी तुम्हारे ऊपर कोई मुसीबत आती है, तुम सबसे पहले पूरी श्रद्धा के साथ, विश्वास के साथ ये ही कहते हो कि मेरे बाबा है ना, मेरा सब काम हो जाएगा। तो मेरे बच्चे, मैं तुम्हें आज ये बता रहा हूँ कि मैं सच में हूँ तुम्हारे साथ। हर पल, हर क्षण मैं तुम्हारी रक्षा कर रहा होता हूँ। मैं तुम्हारा विश्वास कभी टूटने नहीं दूँगा। जो लोग कुछ समय पहले तुम्हारी भक्ति का मज़ाक उड़ाते थे, वो लोग आज तुम्हारा सम्मान करते हैं, तुम्हारा आदर करते हैं। तुम्हें स्वयं भी नहीं मालूम कि तुमने कितने लोगों के मन में अपने दृढ़ विश्वास और श्रद्धा से उनके भी मन में मेरे प्रति भक्ति जगाई है।
मैं तो अपने हर एक भक्त की भक्ति और भाव के वश में रहता हूँ। मैं जानता हूँ, कठिन समय चल रहा है जीवन में बहुत। अक्सर कुछ सही होने से पहले ना बहुत गलत होता है जीवन में। तो अगर तुम्हारे साथ कुछ बहुत गलत हो रहा है, इसका मतलब कि अब जो होगा ना, वो बहुत सही होगा। वो सब कुछ ईश्वर की मर्ज़ी से होगा। इंसान जब सोचता है कि उसके दुखों का कभी अंत नहीं होगा, तब उस मालिक का दिल पिघलता है और वो संकेत करता है कि सुख उस इंसान का इंतज़ार भी कर रहा है। हिम्मत मत हार, उठकर उस दुखों का सामना कर, सुख का स्वागत करने के लिए तैयार हो जा। ये मत समझ कि सारी दुनिया तेरे खिलाफ है। अगर ये दुनिया खिलाफ हो भी गई है तो चिंता मत कर। कोई एक है जो तेरा साथ देने के लिए बेहद तेरा इंतज़ार कर रहा है। कोई है जो तेरा दुख दर्द बांटना चाहता है। कोई है जो तेरी ज़िंदगी के अंधेरों से तुझे रोशनी की तरफ़ लाना चाहता है। जब भी भगवान से प्रार्थना करते हो तो हमेशा डर से नहीं करा करो, प्रेम से करा करो, जैसे खुद के माता पिता से करते हो। छोटी छोटी बातों पर भगवान तुमसे नाराज़ हो जाए, वो ऐसा भी नहीं है। वो तो इस बात की प्रतीक्षा कर रहा होता है कि कब हम उसे अपने बीच ढूंढ लें। और जहाँ तक रही बात भाग्य बदलने की तो अपने कर्मों के फल सबको भुगतने होते हैं मेरे बच्चों। खुद भगवान को भी, इसलिए प्रार्थना भगवान से भाग्य बदलने के लिए नहीं करनी चाहिए। जब भी तुम्हें जीवन में लगे ना, समय खराब चल रहा है तो श्रद्धा सबूरी बनाकर रखो। अगर तुम मुझ पर दृढ़ विश्वास करते हो तो तुम्हारे अंदर कठिनाइयों का सामना करने की शक्ति अपने आप आ जाएगी। तुम्हें हर कठिन परिस्थिति आसान लगने लगेगी। इसलिए मुझ पर दृढ़ विश्वास रखो, क्योंकि तुम्हारे भगवान को, तुम्हारे ईश्वर को, तुम्हारे कल्याण की चिंता तुमसे अधिक रहती है। अपने भगवान पर भरोसा रखो, वो सब ठीक कर देंगे। तुम्हारा आगे का जीवन बहुत ही ज़्यादा सुखमय होने वाला है। मेरा आशीर्वाद है, खुश रहो। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।